Hello everyone, welcome to my channel जय माता दी। आज की वीडियो में आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ नवरात्रि में घट स्थापना के लिए क्या क्या सामग्री की आवश्यकता पड़ती है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। नवरात्रि व्रत की पूजा में घट स्थापना करने के लिए सबसे पहले हमें जटा वाले नारियल की आवश्यकता पड़ती है, जिसे हम पानी वाला नारियल भी बोलते हैं। उसके बाद हमें एक कलश की आवश्यकता पड़ती है। कलश आप मिट्टी का भी ले सकते हैं, जो कि मार्केट में आसानी से मिल जाता है। इसके अलावा यदि आपके पास पीतल का कलश है या फिर तांबे का कलश है तो आप उसको घट के रूप में स्थापित कर सकते हैं। अब हमें जवारे बोने के लिए एक मिट्टी के पात्र की आवश्यकता पड़ती है। पात्र अपने कलश के अकॉर्डिंग आप बड़ा या छोटा ले सकते हैं। इसके अलावा यदि आपको मिट्टी का पात्र नहीं मिलता है तो कुछ लोग फर्श को अच्छे से क्लीन करके गंगा जल से शुद्ध करके वहीं पर मिट्टी का थोड़ा सा ढेर जमा करके वहीं जवारे उगा लेते हैं, तो आप इस तरह से भी उगा सकते हैं। इसके बाद हमने जवारे उगाने के लिए गेहूँ लिए हैं और जौ लिए हैं। अगर आपके यहाँ जौ से जवारे उगाए जाते हैं तो आप केवल जौ, केवल गेहूं से उगाए जाते हैं तो आप केवल गेहूं ले लीजिए, और गेहूं और जौ मिक्स करके उगाए जाते हैं तो आप दोनों ले लीजिए। इसके बाद हमें यह भी ध्यान रखना है कि जवारे उगाने से पहले हमें गेहूं और जौ को एक रात पहले भिगो देना चाहिए। अब हमने यहाँ पर कलश में भरने के लिए जल ले लिया है, शुद्ध जल लिया है। इसके बाद कलश में डालने के लिए हमें गंगा जल की आवश्यकता पड़ती है। अब हमें कलश में डालने के लिए अक्षत की आवश्यकता पड़ती है, हल्दी की गांठ, सुपारी की आवश्यकता पड़ती है। इसके बाद हमें एक सिक्के की आवश्यकता पड़ती है, इलायची, लौंग का जोड़ा लिया जाता है। कलश के जल को थोड़ा सा मीठा करने के लिए एक बतासा डाला जाता है, एक पुष्प डाला जाता है माता रानी के नाम से। इसके बाद मौली की आवश्यकता पड़ती है, गुलाब जल की आवश्यकता पड़ती है कलश के जल को सुगंधित करने के लिए। कलश पर तिलक लगाने के लिए हमें रोली की आवश्यकता पड़ती है। इसके बाद आप गुलाब जल की जगह इत्र का भी प्रयोग कर सकते हैं कलश को सुगंधित करने के लिए। जवारे उगाने के लिए हमें मिट्टी की आवश्यकता पड़ती है। मिट्टी एकदम साफ सुथरी होनी चाहिए, मिट्टी में कंकड़ पत्थर नहीं होने चाहिए। मिट्टी को आप चलनी से छान करके शुद्ध कर सकते हैं, यानी कि साफ कर सकते हैं। इसके बाद हमें कलश के मुख पर लगाने के लिए आम के पत्ते या फिर अशोक के पत्तों की आवश्यकता पड़ती है। मैंने यहाँ पर आम के पत्ते लिए हैं, आप अशोक के पत्ते भी ले सकते हैं। नारियल पर लपेटने के लिए हमें एक चुनरी की आवश्यकता पड़ती है माता रानी की, या फिर आप लाल कपड़ा भी नारियल पर लपेट सकते हैं। इसके बाद जब हम कलश की स्थापना करते हैं या फिर घट स्थापना करते हैं तो हमें उसके नीचे अष्टदल कमल बनाना होता है या फिर चावल की ढेरी रखनी होती है। अष्टदल कमल बनाने के लिए आप इस तरह से चावलों को रंग सकते हैं, नहीं तो आप सिंपल चावल का भी प्रयोग कर सकते हैं, यानी कि आप सफ़ेद रंग के चावलों का भी प्रयोग अष्टदल कमल बनाने के लिए कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये थी नवरात्रि में घट स्थापना के लिए आवश्यक पूजा सामग्री। आपको यह वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। पसंद आई हो तो लाइक करना और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली फ्रेंड्स में शेयर करना। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना, कमेंट में जय माता दी अवश्य लिखना। धन्यवाद। जय माता दी।